आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लखनऊ पुलिस ने ये बोला है कि भैया अगर rail roko अभियान में पार्ट लोगे या अगर नॉर्मलसी डिसरप्ट करोगे तो हम तुम्हारे ऊपर एनएसए लगा देंगे। बात करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और इंस्टा पे फॉलो करें। संयुक्त किसान मोर्चा जो कि अम्ब्रेला बॉडी आपको पता ही है, छह घंटे का आज नेशन वाइड पूरी देश में और देश भर की पुलिस, मतलब देखिए पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन ज्यादातर पुलिस ने यही बोला है कि धारा 144 का अगर आपने इसको तोड़ा तो हम आपको जेल में डाल देंगे या फिर एनएसए लगा सकते हैं। लखनऊ पुलिस ने तो ये तक बोल दिया कि एनएसए लगा देंगे। तो देखिए आपको पता ही है कि जो अजय मिश्रा का बेटा है आशीष मिश्रा, उसके ऊपर ये आरोप लगा ना कि किसानों के ऊपर गाड़ी चला दी, तो अब इसके ऊपर तो कार्रवाई हो ही रही है, लेकिन आशीष मिश्रा, अजय मिश्रा अभी तक कैबिनेट में है, इनको कभी तक बर्खास्त क्यों नहीं किया गया या इन्होंने इस्तीफा क्यों नहीं दिया, इनकी ये कहना है। तो यही है, रविवार की शाम को जो अहम बैठक हुई है, साफ कर दिया गया कि लखीमपुर खीरी में किसानों की जो हत्या हुई है उसी के विरोध में, आ, क्योंकि हमारी मांगे पूरी तो हुई नहीं है, तो उसी के विरोध में हम एक कार्यक्रम चलाएँगे। और 18 अक्टूबर को देश भर में सुबह 10 बजे से शाम चार, चार बजे तक, मतलब 4 बजे तक, 10 बजे से 4 बजे तक शाम को शांतिपूर्ण तरीके से rail roko आंदोलन चलेगा और इस शेड्यूल के अनुसार ही जारी रहेगा। तो आप समझिए कि सोमवार को सुबह से लेकर शाम तक दिल्ली से जो भी गाड़ियाँ आ रही हैं प्रभावित होगा भाई, परिचालन प्रभावित होगा। तो अगर आप सफर कर रहे हैं मुश्किल हो सकती है, पहले बता दे रहा हूं। अच्छा, इंस्टा पे आप आइए, क्योंकि हमने यहाँ पे रिक्रूटमेंट्स न्यूज और बाकी करंट अफेयर न्यूज डालना शुरू कर दिया। हमारा ऑफिशियल पेज है ये और हमारे कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। नॉर्दर्न रेलवे की तरफ से शाम तक ये बोला कि भाई देखो, ट्रेन के कैंसिलेशन, रूट डाइवर्जन या रूट शॉर्ट टर्मिनेशन अभी तो हम कुछ नहीं बोलेंगे। यानी कि अभी तक नॉर्दर्न रेलवे ने ये नहीं बोला है कि अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम होगी तो रूट को डाइवर्ट किया जाता है या कैंसिल किया जाता है, तो ये ऐसा नहीं हुआ है। दिल्ली, अंबाला, फिरोजपुर, मुरादाबाद, लखनऊ में ट्रेनों का शेड्यूल तो प्रभावित हो सकता है, लेकिन क्या डाइवर्ट किया जाएगा, रोका जाएगा, कैंसिल किया जाएगा, पता नहीं। 27 सितंबर को जब किसानों ने भारत बंद का आह्वान किया था, उस दिन भी जगह-जगह रेलवे ट्रैक पे किसान बैठ गए थे और सेवाओं पे काफी ज्यादा असर पड़ा था। कौन-कौन रूट प्रभावित रहेंगे? देखिए, रेलवे का यही कहना है कि जिन रेलवे स्टेशनों को और उनके आसपास के रेल सेक्शंस पर रेल सेवाएँ ज्यादा प्रभावित होने की आशंका है, उसमें दिल्ली से रोहतक, पानीपत, सोनीपत, कुरुक्षेत्र, कैथल, अंबाला, जालंधर, लुधियाना, यानी कि यही ये वेस्ट यूपी, पंजाब और हरियाणा यहाँ पे रेल रूट जो है वो प्रभावित हो सकता है। अब वैसे किसान संगठन तो कह रहे कि हम शांतिपूर्ण तरीके से बोलेंगे, बोला है, लेकिन सुरक्षा को देखते हुए RPF और जीआरपी को यहाँ पे तैनात कर दिया गया है। अलर्ट ऑलरेडी जारी कर दिया गया स्पेशली कुछ संवेदनशील जगहों पे तो पैरामिलिट्री फोर्स की भी तैनाती की जा रही है और रेलवे के स्टाफ को भी अलर्ट कर दिया गया है। अलर्ट पे रखा गया है कि कुछ भी हो सकता है। हालाँकि किसान संगठन यही बोल रहे हैं कि हम कुछ भी नहीं करेंगे, हम शांतिपूर्ण तरीके से ही आंदोलन करने वाले हैं। तो यात्रियों को ज़्यादा दिक्कत ना हो, इसीलिए ट्रेनों को नजदीकी स्टेशन पर ही रोक लेने की योजना है कि जो भी सबसे पास वाला स्टेशन हो, वहीं पे ही रोक दिया जाए। अगर यात्री चाहें तो ट्रेन छोड़ के वो सड़क से आगे चले जाए। अब वही बात है कि मान लीजिए कि कोई ऐसा स्टेशन हो जहाँ पे सड़क भी ना हो, सड़क इन द सेंस कि भाई बहुत मुश्किल हो वहाँ पे कोई ट्रांसपोर्ट, तब क्या करें? आपको पता ही कि जब ट्रेन रुकती है और इतने टाइम के लिए रुकेगी तो बड़ी बात यह है कि ट्रेन पे खाने पीने, मेडिकल की सुविधाएँ नहीं रहती है। तो देखना पड़ेगा दोस्तों, ये आज आंदोलन है, rail roko अभियान है, और यही है कि इसमें किसी भी तरीके से अजय मिश्रा को इस्तीफा देना। अब अजय मिश्रा ने बोला कि भाई जब मैंने कुछ गलत किया ही नहीं तो मैं क्यों इस्तीफा दूँ? तो देखेंगे दोस्तों आगे क्या होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग।